जिसका जिसका हम लोगों ने रिजल्ट दिया, उस रिजल्ट के प्रोसेस में, क्योंकि डिपार्टमेंट भी उसको देखता है, और ये सिर्फ टीआरई की बात नहीं है।
दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Gyan Danvir पे। साथियों आपको बता दें कि आज एक बड़ी अपडेट आई है। अपडेट क्या चीज़ को लेकर, जैसा कि आप थंबनेल में देख लिए होंगे। साथियों आपके सामने दिख भी रहा होगा कि अभी बीपीएससी के माध्यम से एक ट्वीट किया जाता है माननीय अतुल प्रसाद के द्वारा, उनके ट्विटर हैंडल को भी दिखाएंगे और इसमें स्पष्ट करके बताया गया कि BPSC supplementary result कब पब्लिश की जाएगी। हालांकि इसका घोषणा हो चुका है लेकिन अभी तक साइट पर अपडेट नहीं हुआ है। हम सारा कुछ लाइव दिखाएंगे आपको कैसे चेक करना है, एक एक करके बताएंगे, आप वीडियो में बने रहिएगा। देखिए साथियों, देख सकते हैं कि माननीय अतुल प्रसाद के द्वारा आज एक ट्वीट किया जाता है। ट्वीट बस 30 मिनट पहले किया गया है। समय के अभाव के चलते हम 30 मिनट, अ, तुरंत ही हम वीडियो नहीं बना पाए, लेकिन फिर भी आपको अपडेट दिखाएंगे। वह एक एक करके देखिए कि अभी जो हम वीडियो बना रहे हैं 5:04 हो रहा है और इस समय अभी कोई अपडेट ऐसा बता दें कि बीपीएससी के ऑफिशियल साइट पर नहीं देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर 10 तारीख के डेट में कोई भी नया नोटिस अपलोड नहीं हुआ है। अगर यहाँ पर रिजल्ट अपलोड हुआ रहता तो आप यहाँ पर देख सकते थे कि रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया है। हालांकि बीपीएससी के द्वारा अतुल प्रसाद के द्वारा अभी, अ, एक ट्वीट किया जाता है, इसमें बताया जाता है कि TRE 1.0 supplementary result has been sent for uploading on our website. मतलब, अ, आपका जो रिजल्ट है वह वेबसाइट पर सेंड करने के लिए भेज दिया गया है, वहां से हरी झंडी मिल चुकी है। अब कभी भी आपका रिजल्ट जो है वह आपके वेबसाइट पर देखने को मिल सकता है। हो सकता है आज 12 बजे से पहले आप, पहले आपको देखने को मिल सके, या हो सकता है कि कल भी, लेकिन अधिक चांसेस है कि आपको आज ही किसी समय आप वेबसाइट चेक करते रहिएगा कि रिजल्ट देखने को मिल सकता है। लेकिन साथियों सबसे दुख की खबर यह है कि जैसा कि हमने आपको पहले अपडेट किया था कि अधिक संख्या में आपको सेकेंड मेरिट लिस्ट या कहें तो supplementary result देखने को मिल सकती है, वह बहुत ही कम है। चार हज़ार सात सौ संतानवे पद है, जिसमें अभ्यर्थी जिसका भी 2 मार्क कम था वे आस लगाकर बैठे थे कम से कम उनका रिजल्ट हो जाएगा। लेकिन आपको बता दें कि 2 मार्क कम वाले को भी नहीं होने वाला है, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ वाइज जो अभ्यर्थी छटाए थे, बस हो सकता है कि उसका रिजल्ट आ जाएगा, नहीं तो वह भी डेट ऑफ बर्थ वाइज ही रह जाएंगे, क्योंकि वैकेंसी जो है वह बहुत ही कम दिया गया है सेकेंड आपको रिजल्ट में। देखिए जैसा कि आपके सामने यहाँ पर दिख रहा है कि we are received, uh, four hundred, uh, four thousand seven hundred ninety seven vacancies for, uh, सब, सप्पल मतलब supplementary results. Result of, uh, TRE 1.0 however due to non availability of, uh, candidates in areas, uh, category in 19th इंग्लिश नाइन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, मतलब आपको नौ सौ छब्बीस सीट नाइन टेंथ में है ना इंग्लिश में दिया जाता है, जो कि इतना वैकेंट है। उसके बाद आपको बता दें कि साइंस में आपको छः सौ इक्यासी, जो कि नाइन टेंथ के लिए ही है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नाइन टेंथ के लिए ही छः सौ इक्यासी सीट दिया जा रहा है। फिर अगर यही हम एलेवन ट्वेल्थ पेपर के लिए बात करें तो यह आपको यहाँ पर साइंस में ही, साइंस में ही है ना दो सौ तेईस और अदर की बात करें तो आपको एक सौ चौरानवे है ना, लेकिन टोटल करके बात करें तो दो हज़ार चौबीस है ना टोटल वैकेंसी इतना मिलाकर आपको यहाँ पर नाइन से ट्वेल्व तक देख, देखने को मिल रहा है। लेकिन यहाँ पर आपको बता दें कि अदर जो है, जो रिमेनिंग इसके अलावा बच जाता है वह दो हज़ार सात सौ तिहत्तर, दो हज़ार सात सौ तिहत्तर कैंडिडेट के ऐसे supplementary रिजल्ट्स है, है ना, जो पब्लिश किए जा रहे हैं। साथियों अब हो सकता है कि वन टू फाइव में जो अभ्यर्थी लास्ट cut off मान चलिए एबीसी का पचपन गया था, ओबीसी का मतलब जो है, है ना बीसी वन का साठ गया था। इस अनुसार हम देखें कि जो भी अभ्यर्थी डेट ऑफ बर्थ वाइज हटाए थे है ना, उसका कट, cut off mark पर ही मार्क था और उसका सिलेक्शन नहीं हुआ था। ऐसे में उनका होने का अधिक चांस बन रहा है। लेकिन आपको बता दें कि जो भी अभ्यर्थी का एक मार्क कम है, अब भगवान से प्रार्थना कीजिए कि आपका रिजल्ट आ जाए। ऐसे में साथियों हम बता दें आपको कि आखिर ऐसा क्यों किया गया है ना। जैसा कि साथियों आपको पता, पता होगा कि इससे पहले बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद जो लाइव आए थे, वे बताए थे कि हम सेकेंड मेरिट लिस्ट आपको नहीं दे रहे हैं, यहाँ पर हम आपको supplementary result दे रहे हैं। supplementary, supplementary result का मतलब अ, क्या कुछ उन्होंने एक्सप्लेन किया था, आप हम अपने चैनल पर दिखाए थे है ना, उसको आप देख सकते हैं। हो सकेगा तो हम इसी वीडियो में आपको लगा देंगे कि supplementary result जो है वह क्या होता है, आखिर क्यों इतना ही पद दिया गया है। साथियों मैं आशा करता हूं कि आप निश्चित रूप से, अ, इस वीडियो में जितना भी तथ्य था आप समझ गए होंगे। लेकिन रिजल्ट कैसे आपको देखना है वो आपको बीपीएससी के ऑफिशियल साइट पर ही जाकर देखना है। फिर भी आपको ऑफिशियल साइट पर नहीं जाना है, है ना, या आपको देखने नहीं आता है तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए टेलीग्राम चैनल को और व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, ताकि जो ही रिजल्ट पब्लिश होगी हम आप तक जल्द ही अपडेट कर देंगे, ताकि वह पीडीएफ, अ, में अपना रोल नंबर डालकर देख सकते हैं। साथियों चलिए जरा इस वीडियो को देखिए।
और आप लोगों को समझना होगा और आपके माध्यम से कैंडिडेट को भी समझना होगा, हम लोगों के यहाँ वेटिंग लिस्ट का कोई प्रोविज़न नहीं है। राज्य सरकार में वेटिंग लिस्ट का कोई प्रावधान नहीं है। कौन सा मामला वेटिंग लिस्ट के लिए बनता है और कौन सा मामला supplementary result में बनता है, इसके अंतर को समझना बहुत जरूरी है। इसके अंतर को समझना जरूरी है। जिसका, जिसका हम लोगों ने रिजल्ट दिया, उस रिजल्ट के प्रोसेस में, क्योंकि डिपार्टमेंट भी उसको देखता है, और ये सिर्फ TRE की बात नहीं है, किसी भी परीक्षा में डिपार्टमेंट भी देखता है उसको, डॉक्यूमेंट वगैरह सब देखता है कि ये पुलिस वेरिफिकेशन देखता है वगैरह वगैरह।
अगर डिपार्टमेंट पाया कि हमारे अनुशंसित कैंडिडेट में कोई त्रुटि है, मतलब वो योग्य नहीं है, तो वो आयोग को वापस भेजता है कि इसके, इसमें पुलिस वेरिफिकेशन गलत आ गया या ये फलाना चीज हो गया या कोई मिस है जिसके लिए वो योग्य नजर नहीं आते हैं, तो आयोग उनके स्थान पर supplementary लिस्ट अनुशंसा भेजता है। तो जो जिनको अभी वैसे कैंडिडेट जिनको अभी कोई ऑफर लेटर नहीं मिला, अभी ऑफर लेटर नहीं मिला, अभी डिपार्टमेंट अपने स्तर से उसकी चेकिंग किया और चेकिंग करके अनुशंसा को वापस किया और हम लोगों ने उसके जगह पर नई अनुशंसा भेजा, तो ये supplementary result का मामला बना, ठीक है। लेकिन एक बार अगर उस अनुशंसा पर डिपार्टमेंट ओके कर देता है उसको, तब उसको ऑफर दिया जाता है। और एक बार जब ऑफर हो गया तो अब उसका विवेक है अभ्यर्थी का, जो सेलेक्टेड कैंडिडेट का है, कि वो ज्वाइन करे ना करे। अब अगर वो ज्वाइन नहीं करता है तो वो वेटिंग लिस्ट में जाएगा, और वेटिंग लिस्ट का चूंकि प्रावधान नहीं है इसलिए वो वैकेंसी कैरी फॉरवर्ड होगा। समझ रहे हैं? कोई ज्वाइन करके छोड़ दिया वो भी कैरी फॉरवर्ड होगा। ऑफर मिल गया, ज्वाइन करे चाहे ना करे, कई बार होता है कि कैंडिडेट बोलता है कि हमको रिलीव नहीं हो पा रहे हैं, अपने पहले कहीं काम कर रहे हैं, हमको एक महीना, दो महीना, तीन महीना, चार महीना, छह महीना लगेगा, बीमार है, ये का कई तरह के कारण करते हैं। हर कोई तो एक नाव पर नहीं, दो तीन नाव पर पैर रखता है, यहाँ भी नौकरी लेता है, वहां भी नौकरी लेता है, उसको यहाँ भी ज्वाइन करता है, वहां भी ज्वाइन करने की कोशिश करता है, देखता है, हर जगह लटका के रखता है। स्टूडेंट लाइफ में हम लोगों ने भी वो किया था, करते हैं लोग अपने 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 बेस्ट प्रॉस्पेक्ट्स के लिए ऐसा करते हैं लोग, तो वो अपने होल्ड करता है। जब तक वो अपना रिलीज नहीं करेगा तब तक वो वैकेंसी दूसरे को नहीं जा सकता। और इसलिए गवर्नमेंट ने, चूंकि इसमें काफी टाइम लग जाता है, इसलिए गवर्नमेंट कभी भी वेटिंग, इसलिए यहाँ पर गवर्नमेंट वेटिंग लिस्ट की बात नहीं करती है। और चूंकि वेटिंग लिस्ट नहीं है, इसलिए अगर कोई कैंडिडेट अगर ऑफर मिल गया या ज्वाइन करने के बाद छोड़ दिया या ज्वाइन करने के पहले ही मतलब ज्वाइन ही नहीं किया, ऑफर मिल गया, वैकेंसी यूटिलाइज्ड हो गया, और अब अगर वो नहीं ज्वाइन करता है, छोड़ देता है ज्वाइन करने के बाद, सारे के सारे कैरी फॉरवर्ड होंगे। लेकिन अगर उसको ऑफर ही नहीं मिला है, क्योंकि डाउट है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, पुलिस वेरिफिकेशन में वगैरह वगैरह में, और वो वैकेंसी अगर हमको वापस, जैसे इस बार मल्टीपल रिजल्ट्स की वैकेंसी हमको वापस हुआ, तो वो supplementary result में आया। इसलिए हम लोग शुरू से कह रहे हैं कि हम supplementary result देंगे, हम कभी भी नहीं बोल रहे हैं कि हम वेटिंग लिस्ट का result देंगे, क्योंकि वेटिंग लिस्ट का result का प्रावधान नहीं है। और ये तो लोगों की, की मांग करना है कि नियोजित को आउट करके नौकरी दीजिए, ये तो इसके लिए तो चर्चा ही करना बेकार है, ये तो गैर संवैधानिक है, असंवैधानिक है, गैर कानूनी हो जाएगा।
डिक्लेरेशन कर ही दीजिए हम लोग को लाइव जाना है। रिज़ल्ट कैसा रहा क्या रहा सब।
हम लोग रिजल्ट तब निकालेंगे जब हमारा तैयार हो जाएगा। और जैसे मैंने पहले ही बताया कि हमारे पास कई पेंडेंसी है और हमारी ये प्रायोरिटी में नहीं है। टीआरई वन का supplementary result निकालना मेरी प्रायोरिटी, टॉप प्रायोरिटी नहीं है। इसलिए नहीं है क्योंकि हमने एक लाख बीस हजार से ज़्यादा लोगों का result दे रखा है और उस दरमियान हमारे 68 के result पेंडिंग थे, अब तो निकल गए वैसे, 68 के result पेंडिंग थे, एपीओ के result पेंडिंग थे, सहायक के result पेंडिंग थे और अभी भी हमारे डबल एओ के result के result पेंडिंग हैं जो कई समय से, लंबे समय से वेट कर रहे हैं। पहली हमारी प्राथमिकता वो है और हमारा टीआरई वन का supplementary result तभी निकलेगा जब हम तैयार हो जाएंगे उसके लिए। हो सकता है हम कल तैयार हो जाएं, परसों तैयार हो जाएं, हो सकता है हम एक सप्ताह के बाद तैयार हों।
TRE two के बाद ही आएगा।
नहीं, हमने तो आपको एक बताया कि टीआरई टू के साथ अगर हम करते हैं तो उसके क्या लाभ हैं, लेकिन अगर हम उसके साथ करते हैं तो घाटा में यह है कि आप ही लोग हल्ला करेंगे बाद में कि भाई इन्होंने देरी कर दिया, क्यों, क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वगैरह वगैरह। लेकिन मैं, मैं दो टूक बता रहा हूं कि वो टीआरई supplementary result कभी भी प्राथमिक result की तुलना में उतना महत्वपूर्ण नहीं हो सकता है, क्योंकि supplementary है ना, प्राथमिक result नहीं है वो। प्राइमरी result अगर होता, मेन result अगर होता तो हम उसकी प्राथमिकता दिया, जो कि दिया भी गया। Supplementary result हमारी प्राथमिकता नहीं हो सकती है, वो भी तब जब हमारे पास ढेर सारे दूसरे परीक्षाओं जो लंबे समय से उसकी परीक्षाफल लंबित है, हमारी प्रथम प्राथमिकता वो है। अब ये दूसरी बात है कि हम उसमें से देखेंगे और हमारी जब तैयारी हो जाएगी, वो तैयारी supplementary result का अगर हो जाता है तो, अगर तैयारी हो जाएगा तो हम कल निकाल देंगे, अगर तैयारी नहीं होता है तो हम एक सप्ताह के बाद भी निकालेंगे, लेकिन हम कोई कमिटमेंट नहीं करेंगे उसमें।
सर एच I O S के जो है डीएलएड वाले उनको तो सर आ, मौका नहीं मिलेगा।
देखिए, उसमें माननीय सर्वोच्च न्यायालय का जो आदेश है और एक्चुअली एनसीटीई का जो गाइडलाइंस भी था, उस गाइडलाइन से एनसीटीई विचलित हो गया, अपने ही गाइडलाइन से विचलित हो गया। ठीक है, न्यायादेश के आलोक में ही विचलित हुआ, जिस पर कि माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने आश्चर्य भी।